नबश्कार मुप्रिया पत्ना नीज में आपका स्वागत है चले जानते हैं पत्ना की 11 फटा फट खबरों को पत्ना के गंगा म्यूजियम और रिसर्च सेंटर का लोकारपन होगा ज्यल बिहार की राजधानी पटना में जल्द ही गंगा म्यूजियम और रिसर्च सेंटर खुलने वाला है जिसका लोकारपन जल्द ही होने की उमीद है मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार उकमोखी मंतरी तारकिशुर प्रिसाद ने कहा है कि पटना में 336 करूर रुपे की लागत से बने गंगा म्यूजियम और गंगा रिसर्च सेंटर का लोकार पर जल्द होगा तारकिशुर प्रिसाद की माने तो ये दोनों के इंद्र पटना के समाहर राले घाट पर बने हैं और बहुत उपयोगी सावित हो सकते हैं बता दे तारकिशुर प्रसाद ने उक्तबाते विधान परिसद में नीरज कुमार के तारांकित प्रश्न के दौरान दी है बिहार दिवस समारों में शामिल होंगे पटना के दो विश्वद्याले बिहार दिवस आने में अब बस कुछी दुनों का समय रह गया है बहें इस बार कोरोना का प्रभाव भी कम है ऐसे में उमीद है कि बिहार दिवस समारों का आयोजन भाव्य तरीके से होने वाला है इसी के तहट अभी सही तैयारिया भी तेज कर दी गई है मीडिया में चल रही खबरों के निसार सिक्षा मंत्री विजे कुमार चौधरी के निर्देश पर पहली बार बिहार दिवस समारों 2022 में उच्चु सिक्षा निदेशाले की स्तहभागिता होने वाली है इसने देशालेद्वारा संयोजित कारिकरम में 22, 23 और 24 मार्च को राध्धानी के दो प्रमुख विश्विदियाले पत्ना और पाठले पुतर विश्विदियाले के बच्चे विभिने कारिकरम प्रस्तुत करेंगे राज़ानी पतना में शुरू हो रहा है उध्यमी मेला जल्द ही उध्यमी मेला की शुरुबाथ होने वाली है समभावनाई इसकी प्रबल है ऐसे में अगर आप ही किसी प्रकार के बिजनस को या उध्योग धन्डे को लगा चुके हैं या लगाने की सोच रहें तो जल्दी करें, क्योंकि अब जल्द ही बिहार में आपको उध्यमी मेला देखने को मिलने वाला है जहां पर देश के अलग-अलग कोने से अलग-अलग उध्योग करने वाले लोग एक साथ मिलेंगे इतना ही नहीं, इस मेले में आपको तरह-तरह की आइडियाज और स्टार्ट अप के लोग भी मिलने वाले हैं मीडिया में जल रही खबरों के नुसार बताया गया है कि यहां पर देश भर के करीब 600-700 युवा स्टार्ट अप आएंगे पटना जंक्षन पर 120 लीटर अग्रेजी शराब बरामत बिहार में कहने कोई शराब बंदी लागो है लेकिन इसकी सच्चाई क्या है इसकी जानकारी आपको भी बखो भी होगी इसी कड़ी में राज़ानी पटना में पटना पुलीस को बड़ी काम्यावी मिली है जिसकी तहती शराब तसकर 150 लीटर विदेशी शराब ट्रेन के जरिये पटना लेकर तो आए लेकिन जी आर्पी की चेकिंग में पूरी खेप पकड़ी गई आपकी जयानकारी के लिए आपको बदा दे होली से पहले के मंदर ज़र पटना जुंक्षिन पर विशेश चेकिंग अभियान चलाये जा रहा है इस इक्रब में विदेशी शराब का खेप लावार इस हालत प्रविला जुसे जब्त कर लिया गया है जुसके बाद अबागी की कारवाई की जा रही है ओन्नाइन परिक्षाव में सेंध लगाने वाले देश के पहले गिरो को पटना पुलीस ने दबोचा बिहार में कमाने खाने के अलग-अलग पैंतरे आजमाने वालों की कोई कमी नहीं है जो प्रतियोगिता परिक्षा के नाम पर खूब ठगने का काम करते हैं इनके कारण ही पटना पुलीस की रातों की नींद भी हराम हो गई थी वही पटना पुलीस के इस गिरो की पकड़ने में बड़ी कामयाभी मिली है करने वालों को लेकर पटना पुलीस अभी से ही अलर्ट होकर काम कर रही है जिसके तहती त्योहार के दौरान शहर में शराब पीकर कोई हुरदंग ना करे बाइकर्स का खौफ पटना की सड़कों पर ना दिखे इसको लेकर SSP मानवजीत सिंग जिल्लों ने सुरक्षा मामले की जानकारी देते वे बदाय है कि होली के पहले और होली के दौरान सुरक्षा के मामले को लेकर एक धावा दल का गठन किया गया है ये धावा दल लगातार पटना के अलग-अलग इलाकों में होटेल और संदिक दिस्तालों की चेकिंग में लगा हुआ है साथ ही अंटी लीकर टास्क फोर्स की बारह टुकडियां लगातार शराब माफियां और शराबियों पर नकेल कसने के लिए कारवाई कर रही है पटना गया धोभी सडग का निर्मान कार्य तेजी से पूरा करने का सीम ने ज़ारी की आदेश पटना गया धोभी सडग का निर्मान तेजी से पूरा करने का निर्देश पदाधिकारियों को बीते दिन मुख्यमंतरि नितीश कुमार ने खुद दे दिया है इस बाबत उन्हाने कहा है कि जैसा आप सब को पता है कि गया एतिहासिक जगह है क्योंकि गया और पुनपुर में बड़ी संख्या में लोग पिंड़ दान करने के लिए आते रहते हैं तो ऐसे में अगर निर्मानकारे तेजी से हुआ तो पतना गया डोभी मार के बनने से पतना से गया आवागमन और आसान हो जाएगा इत्दाई नहीं इस सरक के बन जाने से पढ़याटकों को भी काफी सहुलियत होगी तथा इस शेत्र का भी तेजी से विकास होगा पतना में जुटे सरकारी पर एक च्छा में उत्तरन बेरोजगार अभियर थी एक तरफ निता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदफ सत्ता पक्ष के लोगों को बेरोजगार रहला करने की धमकी देते रहते हैं वहीं दूसरे तरफ बेरोजगार युवा भी इससे अच्छूते नहीं हैं ये भी अपनी मांग को लेकर बुधवार को राजधानी पतना के नित्यकला प्रांगण में पहुचे और मुखर होकर अपनी मांग को रखते देखे गए बिहार में कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है स्वास्ते वभाग की तरफ से साजहा की गई जो आनकारी के नुसार कुलमिलाकर 10 मरीजों की पुष्टी हुई है जिसकी बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संके 226 पर पहुच गई है इसके साथ ही अगर हम राजधानी पटना की बाद करें तो कुलमिलाकर दो मामलों की पुष्टी भी है जो की 1,14,556 सैंपल की जाच के बाद पॉस्जिटिव आए है आयोश कॉलेज में सेकंड राउंड का नामांकन अब इस दिन से दिहार सहीम तो प्रतियोगिता प्रवेश परिक्षा पारशद्दे बैचलर्जर्स औफ आयोवेध मेडिसन औंसर्जरी बैचलर्स औफ ओटिन सेने मेडिसिन औंसर्जरी में नामांकन की सेकंड राउंड की तारिक में बदलाव कर दिया है बोर्ड की तरफ से जारी नोटिस में बताया गया है कि सेकंड राउन का प्रोविशनल सीट आवंटन 15 मार्श की बजाए अब 25 मार्श को होगा वहीं आवंटन लेटर 25 से 29 मार्श तक डाउनलोड करना होगा अब आए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कारट के लिए प्रती 10 ग्राम 49,830 रुपे था वहीं 24 कारट के लिए प्रती 10 ग्राम 54,360 रुपे था इसके साथ ही अगर हम चांदी की ब जबाद करें तो अधिकतम 31 डिवरी सेल्शियस 24 नियों तम 16 डिवरी सेल्शियस है। आपके नुसार राज़धानी पतना के कौन से इलाके में विकास की सक्स जरूरत है अपने जवाव में कॉमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही पतना की बड़ी खबरों से अबडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को करें और बेलाई को अंद बारा ना भूलें धन्यवाद